हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नीति निदेशक तत्व से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है, कौन से संविधान से राज्य नीति विषयक निदेशक तत्व अपनाए गए हैं? तो किस देश के संविधान से लिए गए हैं ये? आयरिश संविधान या आयरलैंड के संविधान से। ठीक है, कल्याणकारी राज्य संबंधी विचार किस में दिए गए हैं? तो कल्याणकारी राज्य संबंधी विचार दिए गए हैं राज्य नीति संबंधी निदेशक सिद्धांत में। नेक्स्ट देखिए, भारत के संविधान में शामिल राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों की अवधारणा किसके संविधान से ली गई थी? ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, कनाडा, आयरलैंड। ठीक है, तो देखिए इससे पहले वाले वीडियो में हमने पढ़े थे मौलिक अधिकार, जो किसमें थे? आ, भाग तीन में अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक थे। ठीक है, भाग तीन में। इसी तरह बात करते हैं नीति निदेशक तत्वों की, तो वो थे भाग चार में अनुच्छेद बारह सॉरी अनुच्छेद छत्तीस से लेकर अनुच्छेद इक्यावन तक। इसी के साथ हमने मौलिक अधिकार के साथ कल मौलिक कर्तव्य यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज भी पढ़ी, वो थी भाग चार में अनुच्छेद इक्यावन क में। ठीक है, तो इनके ये भी याद रखिए कि किस भाग में है और किस उसमें है। तो आज बात करें हम राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों की। ये लिए गए हैं आयरलैंड के सिद्धांत से और ये आते हैं भाग चार में अनुच्छेद बारह से सॉरी अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, भारतीय संविधान में राज्य नीति के निदेशक सिद्धांत किस देश के संविधान से लिए गए थे? तो ये क्वेश्चन अलग अलग तरीके से पूछा गया हर बार एग्जाम में, तो वो आयरलैंड से लिए गए थे। अगला देखिए, भारतीय संविधान में शामिल नीति निदेशक सिद्धांत किसके संविधान से प्रेरित है? तो आयरलैंड के संविधान से। ठीक है, अगला देखिए, भारतीय संविधान के किस भाग में भारत को एक कल्याणकारी राज्य के रूप में स्थापित करने की बात कही गई है? संविधान की प्रस्तावना में, मौलिक अधिकार में, में राज्य नीति के निदेशक सिद्धांत में या भारतीय संविधान की अनुसूची में? तो भारत को एक कल्याणकारी राज्य के रूप में स्थापित करने की बात की गई है राज्य नीति के निदेशक सिद्धांत यानी कि नीति निदेशक जो सिद्धांत है उनमें। ठीक है, आगे देखिए, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग में सामाजिक एवं आर्थिक लोकतंत्र को सुनिश्चित किया गया है? आपात स्थिति के प्रावधान, केंद्र राज्य संबंधित, राज्य नीति के निदेशक सिद्धांत या इनमें से कोई नहीं।
तो सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र को सुनिश्चित किसमें किया गया है? राज्य नीति के निदेशक सिद्धांत में। ओके, नेक्स्ट देखिए, भारतीय संविधान नागरिकों के लिए आर्थिक न्याय किसके माध्यम से सुनिश्चित करता है? मौलिक अधिकारों के, मौलिक कर्तव्यों के, प्रस्तावना के या राज्य के नीति के निदेशक सिद्धांतों के? तो संविधान जो है नागरिकों के लिए आर्थिक न्याय जो है वो राज्य के नीति के निदेशक सिद्धांतों के माध्यम से सुनिश्चित करता है। नेक्स्ट देखिए, यदि सरकार द्वारा राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों को लागू नहीं किया जाता है तो एक नागरिक निम्नलिखित में से किसके पास जा सकता है? उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग या इनमें से कोई नहीं। तो अगर आ, किसी सरकार द्वारा जो है इन, अगर इन सिद्धांतों को अगर लागू नहीं किया जाता है तो कोई नागरिक जो है इनमें से किसी के पास भी नहीं जा सकता है। तो यहाँ आंसर आएगा इनमें से कोई नहीं। ठीक है, ये क्या है? ये एक संवैधानिक लक्ष्य है जिन्हें किसके द्वारा पूरा किया जाना है? सिर्फ राज्य के द्वारा जो है वो उसे पूरा किया जा सकता है। तो इसके अगर नहीं होता है इनका पालन तो भी कोई आदमी उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय कहीं पर भी जो है इसकी शिकायत नहीं कर सकता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह निर्धारित करता है कि राजकीय नीति के निदेशक सिद्धांत किसी न्यायालय द्वारा लागू नहीं किए जा सकते? इकतीस, अड़तीस, सैंतीस या उनतालीस। तो ये उल्लेख है अनुच्छेद सैंतीस में। ठीक है, संविधान का कौन सा भाग राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों से संबंधित है? भाग तीन, भाग चार, भाग एक, भाग दो। तो राज्य की नीति निदेशक सिद्धांतों से जो संबंधित है वो है भाग चार। ठीक है, भाग एक में क्या है? संघ और उसके राज्य क्षेत्र, भाग दो में नागरिकता और भाग तीन में मौलिक अधिकार है। तो राइट आंसर यहाँ पे आएगा भाग चार। हमारे संविधान में निदेशक सिद्धांत कानूनी न्यायालयों द्वारा प्रवर्तनीय है, अर्ध प्रवर्तनीय है, आंशिक रूप से अप्रवर्तनीय है, कानूनी अदालतों द्वारा अप्रवर्तनीय है। तो निदेशक सिद्धांत जो है वो कानूनी अदालतों द्वारा अप्रवर्तनीय, यानी कि उन्हें परिवर्तन नहीं किया जा सकता उनमें। ठीक है, आगे देखिए, किस निदेशक सिद्धांत पर गांधी जी के नैतिक प्रदर्शन का प्रत्यक्ष प्रभाव है? समान काम के लिए समान वेतन, निःशुल्क कानूनी सहायता और सलाह की व्यवस्था, गोवध पर निषेध और ऐतिहासिक महत्व के स्मारकों की रक्षा। तो यहाँ पे राइट आंसर आएगा गोवध पर निष, निषेध। ठीक है, आगे देखिए, राज्य नीति के निम्न निदेशक सिद्धांतों में से कौन सा गांधीवादी दर्शन पर आधारित था? ग्राम पंचायतों का आयोजन, बराबर काम के लिए बराबर मजदूरी, मजदूरों का संरक्षण या उपयुक्त सभी। तो गांधी जी के जो नैतिक दर्शन के पांच थे, कौन कौन से थे वो देख लीजिए। सबसे पहले था ग्राम पंचायतों का गठन या आयोजन, तो इसमें राइट आंसर यही आएगा। सेकंड था ग्रामीण उद्योगों को बढ़ावा देना, थर्ड था मद्यपान पर निषेध, फोर्थ अभी हमने फर्स्ट क्वेश्चन में पढ़ा था गोवध, गोवध पर निषेध और कृषि एवं पशुपालन का संगठन। तो गांधी जी ने जो है इन्हीं पर जोर दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या आएगा? ग्राम पंचायत का आयोजन। ग्राम राज्य के माध्यम से राम राज्य के बारे में किसने कहा? महात्मा गांधी, विनोबा भावे, जयप्रकाश नारायण, जवाहरलाल नेहरू। तो ग्राम राज्य के माध्यम से राम राज्य, ये कथन कहा था महात्मा गांधी ने, ठीक है। संविधान के किस संशोधन ने मौलिक अधिकारों की अपेक्षा राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों को अधिक महत्वपूर्ण बना दिया है? बयालीसवें, चौवालीसवें, बावनवें या छप्पनवें? तो राइट आंसर आएगा बयालीसवें संशोधन ने, ठीक। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, संविधान के किस संशोधन से राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों को मौलिक अधिकारों को पर प्रमुखता की स्थिति मिली है? तो मौलिक अधिकारों से ज्यादा प्रमुखता किसे मिली है? राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों को, तो वो है बयालीसवां संशोधन। भारत के राष्ट्रपति को स्वेच्छा निर्णय अधिकार का के अंतर्गत क्या प्राप्त है? वित्तीय आपातकाल घोषित करना, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करना, प्रधानमंत्री की नियुक्ति या मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति। स्वेच्छा निर्णय अधिकार, ठीक है, अपने आप से जो वो निर्णय ले सकता है वो कौन सा है? तो वो है प्रधानमंत्री की नियुक्ति, ठीक है। और प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा संविधान के अनुच्छेद पिछहत्तर वन के प्रावधानों के तहत की जाती है। नेक्स्ट देखिए, सरकार की राष्ट्रपति प्रणाली के अधीन कार्यकारिणी के सदस्य विधानमंडल के दोनों सदनों से लिए जाते हैं, केवल लोकसभा के होते हैं, विधानमंडल के किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते, नियुक्ति के बाद विधानमंडल के सदस्य बनते हैं। तो राइट आंसर आएगा यहाँ पे विधानमंडल के किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते, ठीक है। आगे देखिए, भारत का के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत को कल्याणकारी राज्य घोषित करने से संबंधित है? निन्यानवे, उनतालीस, उनसठ या उनहत्तर। तो कल्याणकारी राज्य ये था नीति निदेशक तत्वों में, और वो कहां से कहां तक बिलोंग करते हैं? छत्तीस से इक्यावन। तो ये किस में आएगा? उनतालीस में आएगा, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, संविधान सभा में यह किसने कहा था कि सरकारी नीति के निदेशक सिद्धांत किसी बैंक में दे उस चेक की तरह है जिसका भुगतान बैंक अपनी सुविधा अनुसार करता है? K T Shah, K M Munshi, B R Ambedkar या ऑस्टिन। तो ये स्टेटमेंट जो थी वो दी थी प्रोफेसर के टी शाह ने नीति निदेशक सिद्धांतों के संदर्भ में। तो राइट आंसर के टी शाह आएगा। आगे देखिए, दुनिया के किस देश से भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत की संकल्पना को अंगीकार किया गया है? तो यहाँ से ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, आयरलैंड से लिया गया है ये, ठीक है। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत के साथ भारतीय संविधान का कौन सा भाग संबंधित है? भाग चार है। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत को कल्याणकारी राज्य घोषित करने से संबंधित है? अनुच्छेद उनतालीस। भारतीय संविधान के किस भाग में सामाजिक एवं आर्थिक लोकतंत्र को सुनिश्चित किया गया है? तो राज्य नीति के निदेशक सिद्धांत में। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह निर्धारित करता है कि राजकीय नीति के निदेशक सिद्धांत किसी न्यायालय द्वारा लागू नहीं किए जा सकते? तो ये है अनुच्छेद सैंतीस में, ठीक है। भारत के संविधान में शामिल राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों की अवधारणा किसके संविधान से ली गई है? आयरलैंड के। आगे देखिए, कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश संविधान में है राज्य के नीति निदेशक तत्वों में। समान कार्य के लिए समान वेतन संविधान द्वारा सुनिश्चित एक अंग है राज्य के नीति निदेशक तत्व का, यह है अनुच्छेद उनतालीस में। उसके अलावा देखिए अनुच्छेद 40 बहुत पूछा जाता है, ग्राम पंचायत का गठन किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है? तो अनुच्छेद 40 के तहत किया जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। काम करने का अधिकार अनुच्छेद 41, समान नागरिक संहिता अनुच्छेद 44, कृषि एवं पशुपालन व्यवस्था अनुच्छेद 48, ठीक है। कौन सा अनुच्छेद संविधान के बयालीसवें संशोधन द्वारा नीति निदेशक तत्वों में जोड़ा गया? तो वो थे समान न्याय व निःशुल्क कानूनी सहायता उनतालीस के, शोषण से बच्चों एवं वयस्कों को सुरक्षा उनतालीस छह, उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी भागीदारी 43 के और पर्यावरण संरक्षण एवं वन्य जीवों की रक्षा 48 के। ये सारे जो है बयालीसवें संशोधन द्वारा राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में जोड़े गए थे। राज्य के नीति निदेशक तत्वों में जो शामिल नहीं है वो है सूचना का अधिकार। नीति निदेशक तत्वों में शामिल देखिए कौन सा है, मादक पेय और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक जो गांधी जी ने कहा था, जिन पर जोर दिया था वो है ये। औषधियों का औषधीय प्रयोजन से भिन्न उपयोगों पर प्रतिषेध। आगे देखिए, नीति निदेशक तत्वों को भारतीय संविधान में शामिल करने का उद्देश्य है सामाजिक व आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना करना। आगे देखिए, नीति निदेशक तत्वों में से कौन सा अनुच्छेद अंतरराष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? जो अंतरराष्ट्रीय सुरक्षा से संबंधित है तो वो है अनुच्छेद इक्यावन। आगे देखिए, संविधान के किस भाग में न्यायपालिका तथा कार्यपालिका के पार्थक्य का प्रावधान है? तो वो है राज्य के नीति निदेशक तत्वों में।
एक कल्याणकारी राज्य के निर्देशक कार्य आदर्श वर्णित है राज्य के नीति निदेशक तत्वों में। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत किस मौलिक प्रकार के मौलिक अधिकारों से भिन्न है? नीति निदेशक सिद्धांत प्रवर्तनीय नहीं है, जबकि मौलिक अधिकार क्या है? प्रवर्तनीय है। मतलब उनमें जो है चेंज किया जा सकता है, नीति निदेशक सिद्धांत में जो है चेंज नहीं किया जा सकता। यही जो है मेन डिफरेंस है दोनों में, ठीक है। ओके, तो ये थे नीति निदेशक सिद्धांत से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, वो सभी डिस्कस करेंगे। Okay, thank you so much.